हेलो, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है यहाँ पर। जैसा कि आपको पता होगा कि इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि पहली बार में अग्निवीर कैसे बने और अग्निपथ योजना की संपूर्ण जानकारी पहली बार में जो है आप आर्मी ज्वाइन कैसे कर सकते हैं, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी यहाँ से। दोस्तों आप जो है एक बार इस वीडियो को सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को जो है सभी इन्फॉर्मेशन मिल जाए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि बच्चे जो है कुछ ना कुछ गलती कर देते हैं बिना इन्फॉर्मेशन की वजह से। तो अभी तो आपकी शुरुआत है और अभी से आप गलती करेंगे तो आपको जो है नेक्स्ट भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो पूरी जानकारी लेने के बाद जो है आप फॉर्म अप्लाई करें और पूरा इन्फॉर्मेशन ले लीजिएगा। तो यहाँ पर हम जो है पूरी इन्फॉर्मेशन की बात करते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले फिजिकल टेस्ट की हम बात करते हैं। तो इंडियन आर्मी जो है दोस्तों, वहाँ पर सबसे पहले आपको पता होगा आपने कोई भर्ती की है तो सबसे पहले फिजिकल टेस्ट होता है। तो फिजिकल टेस्ट में क्या होता है दोस्तों कि जब भी आप फौज में जाते हैं, ज़्यादातर क्या होता है कि फौज की भर्ती के लिए जो बच्चे जाते हैं वो किसान के बेटे होते हैं, ओके। तो उसको जो है रनिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। फिर भी अगर बात करें तो यहाँ पर आपको जो है सिक्स हंड्रेड मीटर जो है रन करना होता है और इसके लिए आपको टाइम दिया जाता है कितना, फाइव थर्टी का, फाइव मिनट और थर्टी सेकेंड जो है आपको दी जाती है इसके लिए। अगर आप जो है इतने टाइम में क्लियर करते हैं तो अच्छा है, और अगर इससे कम टाइम में करते हैं तो आपको ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे, और अगर आप ज़्यादा टाइम इसके लिए लेते हैं तो इसके लिए जो है मार्क्स आपके कट हो सकते हैं, ओके। तो ये हुआ रनिंग का आपका। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, तो आपकी हाइट जो है दोस्तों वो कम से कम मैं चाहता हूँ कि आपकी हाइट जो है वन सेवेंटी तक होनी चाहिए। वन सेवेंटी तक अगर आपकी हाइट क्लियर है तो आपको यहाँ पर हाइट के सेशन में कोई भी जो है आपको यहाँ पर, अ, कोई बाधा आपके लिए नहीं खड़ी कर सकता है, तो आपकी हाइट इतनी होनी चाहिए। उसके बाद आपको पता है कि वेट कितना होना चाहिए, फिफ्टी किलोग्राम जो है आपका वेट होना चाहिए, ओके। और अगर यहाँ पर अब फिजिकल टेस्ट के बाद हम दूसरी कुछ बात करें यहाँ पर मेडिकल टेस्ट की, तो दोस्तों आपको तो पता है कि आर्मी जो है यहाँ पर मेडिकल के टेस्ट जो है किस तरह से होता है। तो सभी को पता है कि मेडिकल टेस्ट में आपकी कोई हड्डी टूटी नहीं होनी चाहिए, आपको कोई दूसरा जो है रोग नहीं होना चाहिए, नोकनीस के बारे में शायद आपको पता हो तो वो भी नहीं होनी चाहिए। अब दोस्तों ये सारी टेस्ट अगर आप जो है क्लियर कर देते हैं, ओके, उसके बाद जो है यहाँ पर आपको, अ, फिजिकल टेस्ट में आपको मैंने बताया आपको हाइट, वेट और नौ फीट गड्ढा जो है आपको वो कूदना होता है, ओके। वो भी आसान बात है क्योंकि सभी लोग जो है फिट बॉडी के यहाँ पर आते हैं। अब अगर आप बात करें नौ फुट गड्ढा भी आपने जो है कूद लिया, उसके बाद बैलेंसिंग होता है, वो आपको पता होगा कि दो ऐसी पटरी होती है और उस पर आपको जो है चलना होता है, ओके। तो ये सारी बातें मेडिकल की और फिजिकल टेस्ट की। और देखिए अगर दोनों टेस्ट अगर आपने जो है क्लियर कर लिए यहाँ पर, तो फिर आप जो है यहाँ पर अग्निवीर बनने के लिए पहली चरण जो है वो आपने क्लियर कर दिए और अब आप जो है एलिजिबल हो जाएंगे टेस्ट के लिए, यानी कि राइटन एग्जाम के लिए। अगर आप ये दोनों टेस्ट क्लियर कर ली तो अब आपको क्या करना होगा, इसका सिलेबस क्लियर करना होगा, क्योंकि दोस्तों किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए आपके पास सिलेबस होना बेहतरीन ज़रूरी है, ओके दोस्तों। तो सिलेबस पर मैं एक पूरा नया वीडियो बना दूंगा जिसमें आपको अग्निपथ योजना का सारा सिलेबस दिया जाएगा। और अगर दोस्तों आपने अभी तैयारी शुरू नहीं की है तो कर दीजिएगा जल्दी से, ताकि आप जो है मौका छूट ना पाए। Thank you, thank you very much. और सभी दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा दोस्तों, क्योंकि इन्फॉर्मेशन जो है वो बहुत ज़रूरी होती है।